Question number 236 में दिया है, 78 is divided into two parts, such that ratio between 4 times first part and 5 times the second part is 14 is to 15, तो बताना है, first part क्या है, तो जो एक part है माल लेते हैं, x, second part है y, दोनों को add करेंगे, तो कितना ना चाहिए, 78, अभी आते हैं question में, first part का कितना है, 5 times, मतलब कि 5x, and second part का कितना है, 4 times, मतलब कि 4y, अच्छा, 4 times first part है, sorry, 4 times first part है, तो 4x, और 5 times second part है, तो 5y, इसका value कितना दिया है, 14 by 15, तो 3 times में गया, और a आपका 2, फिर 7, तो x by y का value कितना है, 7 by 6, तो x plus y कितना हो गया, 13, इस 13 का value 78 है, तो 1 का value हो जाएगा 6, हमें बताना है, first part, x, x कितना था, 7, 7 हो जाएगा आपका, 42, तो इस question का सही answer कहा है, option number 1, उमीद है आपको solution समझ में आ गया होगा, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए question के साथ, और हाँ, अगर आपको solution पसंद है, तो channel को जरूर subscribe कर, धन्यवाद,